जरा देखिए, waqf board का कोई पहली बार अमेंडमेंट नहीं हुआ है, कई बार हो चुका है। उस समय तो कोई नहीं हंगामा किए कि मैं वो अमेंडमेंट मुसलमानों का विरोधी है। ये मोदी जी का विरोध करते हैं, भ्रम फैलाते हैं। ये waqf board में ट्रांसपेरेंसी के लिए ये अमेंडमेंट लाया गया है। इसमें कोई उनके आइडेंटिटी सेंटिटी पर कोई प्रहार हो रहा है, केवल उसका दुष्प्रचार हो रहा है। और ये दुष्प्रचार एक तरफ waqf board पे कर रहे हैं, दूसरे तरफ भारत के अंदर सनातनियों को बांग्लादेश की स्थिति हिंदुओं को करने की योजना बना रहे हैं। कल है सलमान खुर्शीद ने हिंदुओं को धमकाया, डराया राहुल गांधी के इशारे पर। आज मणिशंकर अय्यर ने कहा, कांग्रेस बता दे कि भारत में हिंदू नहीं रहेगा तो कहां जाए।
दादा, लेकिन आज जब मंत्री जी बोल रहे थे किरण रिजिजू साहब ने, तो उन्होंने कई पॉइंट्स गिनवाए। उन्होंने कहा कि 85,000 से ज़्यादा मुकदमे ट्राइब्यूनल या कोर्ट में लंबित हैं, हजारों एकड़ जमीन जो है जिस पर waqf board ने कब्जा कर रखा है, waqf board के नाम पर।
हाँ, जबरदस्ती ये लैंड जिहाद का एक बड़ा माफिया बन गया है। और मेरा मानना है कि ये जो बिल लाया जाएगा वो ट्रांसपेरेंसी के लिए लाया जा रहा है, भ्रम फैलाने का काम कांग्रेस ना करे।
लेकिन अपोजिशन के लोगों से हमने सवाल पूछा तो उनका ये कहना है कि सरकार जो है waqf board के नाम पर फिर से एक जो है रिलीजन को टारगेट कर रही है, मुसलमानों को टारगेट कर रही है।
आपने अमेंडमेंट लाया तो टारगेट नहीं हुआ, हमने अमेंडमेंट लाया तो टारगेट हो गया। तुम पियो तो पुण्य, मैं पीऊं तो पाप। तुम करते हो तो भी चर्चा होती नहीं, हम आहें भरते हैं तो भी चर्चा होती। वही सवाल तुम कर रहे हो। जरा देखिए, waqf board का कोई पहली बार अमेंडमेंट नहीं हुआ है, कई बार हो चुका है। उस समय तो कोई नहीं हंगामा किए कि मैं वो अमेंडमेंट मुसलमानों का विरोधी है। ये मोदी जी का विरोध करते हैं, भ्रम फैलाते हैं। ये waqf board में ट्रांसपेरेंसी के लिए ये अमेंडमेंट लाया गया है। इसमें कोई उनके आइडेंटिटी सेंटिटी पर कोई प्रहार हो रहा है, केवल उसका दुष्प्रचार हो रहा है। और ये दुष्प्रचार एक तरफ waqf board पे कर रहे हैं, दूसरे तरफ भारत के अंदर सनातनियों को बांग्लादेश की स्थिति हिंदुओं को करने की योजना बना रहे हैं। कल है सलमान खुर्शीद ने हिंदुओं को धमकाया, डराया राहुल गांधी के इशारे पर। आज मणिशंकर अय्यर ने कहा, कांग्रेस बता दे कि भारत में हिंदू नहीं रहेगा तो कहां जाए।
दादा, लेकिन आज जब मंत्री जी बोल रहे थे किरण रिजिजू साहब ने, तो उन्होंने कई पॉइंट्स गिनवाए। उन्होंने कहा कि 85,000 से ज़्यादा मुकदमे ट्राइब्यूनल या कोर्ट में लंबित हैं, हजारों एकड़ जमीन जो है जिस पर waqf board ने कब्जा कर रखा है, वक्फ बोर्ड के नाम पर।
हाँ, जबरदस्ती ये लैंड जिहाद का एक बड़ा माफिया बन गया है। और मेरा मानना है कि ये जो बिल लाया जाएगा वो ट्रांसपेरेंसी के लिए लाया जा रहा है, भ्रम फैलाने का काम कांग्रेस ना करे।
लेकिन अपोजिशन के लोगों से हमने सवाल पूछा तो उनका ये कहना है कि सरकार जो है waqf board के नाम पर फिर से एक जो है रिलीजन को टारगेट कर रही है, मुसलमानों को टारगेट कर रही है।
आपने अमेंडमेंट लाया तो टारगेट नहीं हुआ, हमने अमेंडमेंट लाया तो टारगेट हो गया। तुम पियो तो पुण्य, मैं पीऊं तो पाप। तुम कत्ल करते हो तो भी चर्चा होती नहीं, हम आहें भरते हैं तो भी चर्चा होती। वही सवाल तुम कर रहे हो।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।